नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल K Singh Education में। दोस्तों, एक कहावत है कि जो झूठ होता है ना, वो लंगड़ा होता है, मतलब एक बार बोल दिया तो वहीं पड़ा रहेगा। लेकिन जो सच होता है ना दोस्तों, उसके होते हैं पैर, यानी कि वो आज नहीं तो कल सामने ज़रूर आएगा। दोस्तों, कुछ ऐसा ही होता दिख रहा है। जो आबकारी मामले में manish shishodiya के केस में जो सुनवाई हो रही है सुप्रीम कोर्ट में, उसमें आज सुप्रीम कोर्ट ने ED से कुछ तगड़े सवाल किए हैं। क्या सवाल हैं, आइए देखते हैं। तो आबकारी मामले में manish shishodiya की जमानत याचिका पर सुप्रीम कोर्ट का ED से सवाल, धन लेने के सबूत कहाँ हैं? दोस्तों सोचिए कि छः महीने के आसपास हो गए हैं जब जो manish shishodiya हैं वो जेल में हैं और धन लेने के सबूत ही प्रॉपर नहीं है दोस्तों। ऐसी खबर है ये, अमर उजाला की खबर है दोस्तों, इसको हम लोग देख रहे हैं। दिल्ली शराब घोटाले में आप नेता manish shishodiya की जमानत याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। इस दौरान कोर्ट ने ED से कई सवाल किए। लंबी दलीलों के बाद कोर्ट मामले की सुनवाई कोर्ट ने टाल दी। अब इस पर 12 अक्टूबर को सुनवाई होगी। दरअसल manish shishodiya ने दो याचिकाएं दाखिल की हैं, जिनमें दिल्ली हाई कोर्ट के जमानत ना देने के फैसलों को चुनौती दी गई है। वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने manish shishodiya की ओर से पक्ष रखा। सिंघवी ने सुप्रीम कोर्ट से कहा कि आरोप बेबुनियाद हैं और इनसे साबित नहीं होता कि याचिकाकर्ता का इस धांधली से कोई संबंध है। आरोपी विजय नायर याचिकाकर्ता का सहयोगी नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई के दौरान प्रवर्तन निदेशालय ED से पूछा कि पैसे लेने के सबूत कहाँ हैं। शीर्ष अदालत ने कहा, आप सिर्फ गवाह के बयान पर भरोसा नहीं कर सकते। सिसोदिया के खिलाफ धन के लेन देन का सबूत बताएं। यह भी स्पष्ट किया कि aam aadmi party यानी आपको आरोपी बनाने के संबंध में ED से पूछा गया सवाल सिर्फ कानूनी है। जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस एस वी एन भट्टी की पीठ ने जमानत याचिकाओं पर बहस के दूसरे दिन ED और CBI से सिसोदिया की भूमिका को लेकर कई सवाल किए। पीठ ने additional solicitor general S V Raju से कहा, आपको कड़ी चेन स्थापित करनी होगी। पैसा शराब लॉबी से व्यक्ति तक पहुंचना चाहिए। हम सहमत हैं कि चलिए कड़ियाँ जोड़ना मुश्किल है क्योंकि सब कुछ गुप्त रूप से किया गया, पर यहीं आपकी क्षमता की बात आती है। पीठ ने पूछा, क्या दिनेश अरोड़ा के बयान के अलावा और कोई सबूत है? पीठ सिसोदिया को जमानत देने से मना करने के दिल्ली हाईकोर्ट के फैसले को चुनौती देने वाली दो याचिकाओं पर सुनवाई कर रही है। अब जो इसमें अगली सुनवाई होगी दोस्तों, वो बारह अक्टूबर को होगी। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा आर्टिकल, मुझे लगा आप लोगों के सामने रखना चाहिए। वीडियो अच्छी लगी लाइक और शेयर किया दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह की वीडियो आपको मिलती रहे। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.